हेलो भाइयों, तो स्वागत है आपका न्यू वीडियो में सीआरपीएफ ट्रेडमैन के बारे में। देखिए ये वीडियो बहुत ज़रूरी रहने वाला है, ठीक है। इस वीडियो में मैं किस टॉपिक की बात करूंगा मैं आपको बता देता हूं। बिहार के कुछ ट्रेड के कट ऑफ के बारे में बात करूंगा। ये कट ऑफ मैंने निकाला है जो बच्चे कमेंट किए हैं उसके आधार पे। Normalization कितना तक बढ़ा है वो भी आपको मैं बताऊंगा इस वीडियो में। और कब होगा आपका फिजिकल ट्रेड टेस्ट और डीवी मेडिकल कब होगा, सब एक साथ होना है तो मैं आपको बताऊंगा। और एक ज़रूरी बात है जो आप जरूर देखिए, मैं अब शुरू में ही ज़रूरी बात को बता देता हूँ क्योंकि वीडियो देखते नहीं है तो फिर मिस हो जाएगी वो चीज़, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले तो देखिए कट ऑफ मैं इस आधार पर बताऊंगा कि मैंने जो वीडियो बनाया था उस पर लगभग 100 प्लस बच्चों ने कमेंट किया है, तो उन्हीं के कमेंट के अनुसार मैं आपको Normalization और कट ऑफ बताऊंगा, ठीक है। देखिए आपको पहले मैं ज़रूरी बात बता देता हूं जो बहुत ज़रूरी बात। देखिए पहली ज़रूरी बात यह है कि जितना भी रिजल्ट आया है बहुत सारे बच्चे सेलेक्टेड हो चुके हैं। देखिए ये आपको पता होगा ये 2023 का बहाली है, ठीक है। इसका पेपर भी जुलाई में हुआ है और जितने भी एसएससी जीडी वाले बच्चे जो ट्रेनिंग कर रहे हैं वो सारे बच्चे इन्होंने एग्जाम दिया था, ठीक है, और उनका सिलेक्शन हो चुका है। और मैं ऐसे ही नहीं कह रहा हूँ, आपको पता होगा एसएससी जीडी के वीडियो मैं दो साल से बना रहा हूँ और एसएससी जीडी के लगभग सात सौ सेलेक्टेड बच्चे मेरे कॉन्टेक्ट में हैं। उसके आधार पर मैं मतलब बता रहा हूं, उनका सबका मेरे पास मैसेज आया कि मेरा रिजल्ट आया है भैया। और नंबर का भी बात करूँ तो किसी का सतहत्तर नंबर, किसी का इक्यासी नंबर, किसी का पैंसठ नंबर, मतलब अच्छा अच्छा नंबर से। और मैं अपना बताऊं, मैं भी सिलेक्टेड हूं दिल्ली पुलिस में, उसके बावजूद मेरा अच्छा नंबर है कुक ट्रेड से। इसी तरह से सफाई कर्मचारी ट्रेड से मेरे पास बहुत सारा मैसेज बिगुलर का, सफाई कर्मचारी का और कुक ट्रेड का है, जो लड़के अच्छे अच्छे नंबर लाए हुए हैं और ऑलरेडी एसएससी जीडी में जॉब कर रहे हैं, तो, तो रिटर्न आएंगे नहीं, ठीक है। तो आपके लिए एक सुनहरा मौका है। और इंपॉर्टेंट बात यही था कि आप बहुत सारे बच्चे सिलेक्टेड हो गए हैं, तो आप ये नहीं समझिए खुद को कि मेरा होगा कि नहीं होगा, ये चीज़ भूल जाइए। और दूसरा बात मैं आपको बताता हूँ, इंपॉर्टेंट बात, Normalization में 11 नंबर तक बढ़ा है, ठीक है। अभी मेरे जानकारी में 11 नंबर तक बढ़ा है और ज़्यादा ही बढ़ा होगा, कम नहीं बढ़ा होगा। और उसका मैं प्रूफ भी आपको देता हूँ कि 11 नंबर कैसे बढ़ा है। तो आप ये मत सोचिए कि नंबर कम है तो मैं नहीं जाऊँगा, नहीं जाइए आप। पहला तो देखिए, पहला तो 8 से 10 गुना रिजल्ट दिया है, ठीक है। अभी सब कुछ बाकी है, ट्रेड बाकी है, डॉक्यूमेंट बाकी है, पीईटी पीएसटी बाकी है, मेडिकल बाकी है, बहुत बच्चे छटेंगे। अगर आपका रिजल्ट है ना तो होने की चांसेस भी आपकी बहुत है, ठीक है। देखिए मैं अभी देख रहा था अपना कमेंट जो बताया वीडियो पे, 11 नंबर तक बढ़ा है लड़कों के, ठीक है, 11 नंबर तक बढ़ा है लड़कों के Normalization में, ठीक है। जो ये मतलब, और डेट भी आपको बताता हूँ, 10 जुलाई थर्ड शिफ्ट में जो बिगुलर लड़के होंगे उनको पता होगा, उनका Normalization में ना 11-12 नंबर तक बढ़े हैं, ठीक है, ज़्यादा भी बढ़े होंगे, मतलब जानकारी के अनुसार 11 तो पक्का बढ़े हैं, ठीक है। जैसा कि मैं आपको बता दूं, फिजिकल, मेडिकल, डॉक्यूमेंट और वो पीईटी, पीएसटी सब आपका एक ही साथ होने वाला है। और कब होने वाला है तो एक्सपेक्टेड डेट जून का सेकेंड वीक है। मतलब आप समझिए कि ज़्यादा टाइम, मतलब अभी भी एक महीने टाइम तो आपके पास है ही आराम से। तो जिनका रनिंग नहीं है या कुछ नहीं है, आप अभी से भी कवर कर सकते हैं। वैसे तो बहुत सारा ट्रेड का रनिंग 1610 मिनट में है, लेकिन कुछ ट्रेड का 5 किलोमीटर का रनिंग 24 मिनट में है। तो आप अभी भी चाहेंगे तो आराम से कवर कर लेंगे, क्योंकि आपके पास एक महीना है और एक महीना में आराम से रनिंग कवर किया जा सकता है, ठीक है। भाई मैं कट ऑफ के बारे में बता देता हूँ, वीडियो के कमेंट के नीचे से मैं कट ऑफ लिया, ठीक है। अभी कमेंट देखिएगा तो आपको भी पता चल जाएगा, मैं वहीं से लिया ये सब चीज़। ओबीसी का पैंसठ पॉइंट पच्चीस पे सिलेक्शन हुआ है। ओबीसी का नॉर्मल देखें ना तो ओबीसी का इकसठ जिसका नंबर था उसका भी सिलेक्शन हुआ है। हाँ, ओबीसी के अड़सठ वाले नंबर का सिलेक्शन नहीं हुआ है। तो आप समझिए अगर अड़सठ का सिलेक्शन नहीं हुआ है, इकसठ का हुआ है, तो Normalization में सात तो बढ़ा है ना, कन्फर्म सात प्लस नंबर बढ़ा है, ठीक है। तो Normalization में नंबर बढ़ रहे हैं, ठीक है। बाकी आप कमेंट कीजिए, देखिए जितना ज़्यादा कमेंट आएगा उतना ज़्यादा एक्यूरेट होगा। ओबीसी के बच्चे अच्छे खासे कमेंट किए हैं तो उनका थोड़ा क्लियर हो गया है, ठीक है। अब देखिए पचपन नंबर वाला लड़का का भी रिजल्ट आया है, इन्होंने कैटेगरी तो नहीं बताया लेकिन पचपन का रिजल्ट आया है। मुझे लग रहा है ये ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लड़के हैं, लेकिन अभी कंफर्म नहीं हुआ उस चीज़ को, ठीक है। और ऐसे ही सफाई कर्मचारी में देखें तो उनहत्तर नंबर तक का भी रिजल्ट आया है। और देखिए तिरसठ नंबर वाले लड़का का रिजल्ट आया है, ओबीसी में तिरसठ वाले का रिजल्ट आया है, ई डब्ल्यू एस में तिरसठ वाले का रिजल्ट नहीं आया है। तो थोड़ा अब कम से कम देखिए क्या है, तिरसठ पे तो रिजल्ट पक्का आया है, नहीं कि नॉर्मलाइज में आठ प्लस तो हुआ है, क्योंकि इकहत्तर वाला लड़का का रिजल्ट नहीं है, तिरसठ वाला का रिजल्ट है, मतलब आठ प्लस तो नॉर्मलाइज में नंबर हुए हैं। तो याद रखिए कि नंबर बढ़े हैं। ड्राइवर में एक ही कमेंट था, ओबीसी का इक्यावन नंबर लड़का का रिजल्ट हुआ है। माली में देखिए अड़सठ वाले का रिजल्ट हुआ है, छियासठ वाले का रिजल्ट नहीं हुआ है। तो आप देख सकते हैं माली का कटऑफ लगभग अड़सठ के एवरेज होगा। वाटर कैरियर की बात करें तो ई डब्ल्यू से कट ऑफ सत्तर पर रिजल्ट आया है, तो आप इसी के अनुसार अंदाजा लगा सकते हैं। ओबीसी का थोड़ा ज़्यादा, जनरल का थोड़ा ज़्यादा, इस तरह से होगा, या Normalization होकर भी इनका होगा। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करते थोड़ा एक्यूरेट हम बता पाते, लेकिन जो पता चला है आपको मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। वाशरमैन देखिए एस सी का तिरसठ नंबर पर हुआ है और ई डब्ल्यू एस का इकहत्तर पॉइंट पच्चीस पे भी हुआ है। डॉक्टरी का एक मैसेज आया था इकहत्तर ओबीसी ये है, इनका हो गया है सिलेक्शन, ठीक है। और बिगुलर में देखिए, बिगुलर में पचपन ओबीसी इनका रिजल्ट हुआ है। और देखिए यहाँ पे उनहत्तर ओबीसी इनका रिजल्ट नहीं हुआ है, कितना बड़ा गैप है, ठीक है। पचपन से उनहत्तर का गैप देखिएगा ना तो चौदह नंबर का गैप है, ठीक है। लेकिन मैं मान के चलता हूँ ये कन्फर्म डेट भी इन्होंने बताया है, अंठावन नंबर इनका है दस जुलाई थर्ड शिफ्ट में, मतलब, और उनहत्तर का नहीं हुआ है, यानी कि ग्यारह नंबर तो में बढ़े ही बढ़े हैं, ठीक है। भाई मेरा लास्ट मैसेज यही होगा आपके लिए कि देखिए अगर आपका पीडीएफ में नाम है तो आप सेलेक्ट हो सकते हैं, आप अपने आप को कम मत समझिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट हो चुके हैं दिल्ली पुलिस में, एसएससी जीडी में और बहुत सारे ग्रुप डी में भी गए हैं लड़के।
और एनटीपीसी में भी कुछ का ज्वाइनिंग हुआ है, तो बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट हुए हैं। तो आप ये मत समझिए कि मेरा वो जाऊँ कि नहीं जाऊँ, स्किप नहीं करना है, जाना है। नौकरी बुरी नहीं होती कोई भी। मैं बता रहा हूँ, मैं कुक में गया था, दो महीने रहा एसएसबी में, पैंतालीस हज़ार सैलरी थी थर्टी नाइन बी एन के। जो मुझे पहचानते होंगे उनको पता होगा, ठीक है, जो ग्रुप से जुड़े होंगे Teligram ग्रुप से। तो ये मत समझिए पैसे पैंतालीस हज़ार रुपये कम नहीं होते हैं, काम कोई भी हो। और मैं बताऊँ एक चीज़, एसएससी जीडी से अच्छी नौकरी है ट्रेड की। क्यों अच्छी है मैं बताता हूँ आपको क्यों अच्छी है, क्योंकि इनका टाइमिंग है, आपका टाइमिंग है। कुक ट्रेड का है, सुबह नाश्ता बनाना है, फिर खाना बनाना है, फ्री है, फिर शाम को खाना बनाना है, टाइमिंग है। एसएससी जीडी का क्या है, कभी भी कॉल आ सकता है, कंपनी जाना है, कभी भी ड्यूटी लग सकती है, रात में भी लग सकती है, दिन में भी लग सकती है। लेकिन भाई और सारे ट्रेड, सफाई कर्मचारी हो गए, वाशरमैन हो गए, बिगुलर हो गए, जो भी हो गए, उनकी टाइमिंग है ना। तो ट्रेड के पैसा उतना ही मिलना है, तो ट्रेड की नौकरी अच्छी है एसएससी जीडी से। मतलब मैं दो महीने रहा हूँ वहाँ पे, तो पता एक चीज़ क्या होती है कि वो जो प्रमोशन होती है कुक में नहीं मिलती है, कुछ कुछ पोस्ट में मिलती भी है, वो तो अलग बात है, लेकिन आपको पैसे सेम मिलेंगे, पैसे में कोई भेदभाव नहीं होता है। तो मुझे तो लगता है कि टाइमिंग है तो थोड़ा अच्छा नौकरी है उससे, एसएससी जीडी से, ठीक है। फिलहाल वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। बाकी जो कमेंट होगा आप कमेंट कीजिए, जो जेन्युइन कमेंट होगा उसका मैं रिप्लाई जरूर दूंगा, ठीक है।